सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। प्यारे बच्चों, हमने म्याऊं म्याऊं कविता में बिल्ली और चूहे के बारे में पढ़ा। जैसे कि आप जानते ही हैं कि चूहा बिल्ली से बहुत डरता है और म्याऊं म्याऊं की आवाज़ सुनते ही भाग जाता है। आज की कक्षा में हम एक सृजनात्मक अभिव्यक्ति करेंगे, यानी कि सृजनात्मक लेखन करेंगे। हम एक छोटे से जीव चूहे के बारे में पढ़ेंगे कि इसकी क्या विशेषताएँ होती हैं। तो आइए समझते हैं। चूहा एक छोटा सा फुर्तीला जानवर होता है। ये कई रंगों में पाया जाता है। इसके दो कान, दो आँखें, चार पैर, एक लंबी पूंछ और बड़ी बड़ी मूछें होती हैं। ये अक्सर हर जगह देखने को मिलते हैं। इसे अनाज खाना बहुत पसंद होता है, परंतु ये कपड़े, फल, सब्जियां, कागज़ सब कुछ कुतर जाते हैं और वह बिल्ली से बहुत डरता है। अब हम कुछ और विशेषताएं समझेंगे। चूहा एक बहुत ही फुर्तीला जीव है। इसके चार पैर, दो आंखें, एक पूंछ और बड़ी बड़ी मूछें होती हैं। इसका मुख्य भोजन अनाज है, लेकिन ये कपड़ों को भी कुतरते हैं। चूहा किसी भी चीज़ को कुतर कर खा जाता है। चूहे के आगे के दांत बहुत तीखे होते हैं, जो सारा जीवन बढ़ते ही रहते हैं। चूहे की नज़र कमज़ोर होती है, ये रंगों को पहचान नहीं पाते। इसकी सूंघने की शक्ति बहुत तेज़ होती है। ये सारी दुनिया में पाए जाते हैं। अक्सर हर जगह चूहे देखने को मिलते हैं। चूहा बिल्ली से बहुत डरता है। यहाँ तक कि विज्ञान के बहुत से प्रयोग भी चूहों पर ही किए जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये है चूहे के बारे में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारी। आज की स्वाध्याय के अंतर्गत हम सृजनात्मक लेखन करेंगे। हम चूहे का चित्र बनाएंगे और उसके बारे में कम से कम पांच वाक्य लिखेंगे। प्यारे बच्चों, आप अपनी उत्तर पुस्तिका पर एक सुंदर सा चूहे का चित्र बनाइए और अपनी इच्छा अनुसार पांच वाक्य चूहे के बारे में लिखिए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।